नमस्कार, न्यूज़ क्लिक की डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं एक बार हेडलाइंस पर। महाराष्ट्र राज्य की लालपरी गई घाटे में, संपत्ति गिरवी रखकर सरकार बांटेगी वेतन। बिहार चुनाव, आवाजाही के लिए नावों पर निर्भर है खगड़िया की जनता। बिहार में एक ऐसा गांव जहां बड़ी संख्या में महिलाएं झेलती हैं गर्भपात। देश में पिछले 24 घंटों में 45,231 नए मामले, कुल मामलों की संख्या 42 लाख के पार। महाराष्ट्र स्टेट रोड ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन वेतन और अन्य खर्चों की भरपाई के लिए करीब 2000 करोड़ रुपए का ऋण लेने जा रहा है। इसके लिए कॉरपोरेशन अपने कुछ डिपो और बस स्टेशनों को गिरवी रखेगा। मौजूदा संकट में कॉरपोरेशन को अपनी मालत, माली हालत से उबरने के लिए यही इकलौता जरिया नजर आ रहा है। फिलहाल कॉरपोरेशन राज्य सरकार से विशेष निधि हासिल करने या बैंक से ऋण लेकर वित्तीय विपत्ति से बाहर निकलने की कोशिश करेगा। इस बात की पुष्टि खुद राज्य के परिवहन मंत्री और कॉरपोरेशन के अध्यक्ष अनिल परब ने की है। दरअसल कोरोना वायरस को काबू करने के लिए लगाए गए सख्त लॉकडाउन के दौरान बसें नहीं चलने से स्टेट ट्रांसपोर्ट की आमदनी कई महीनों तक बंद रही। इससे कॉरपोरेशन की आर्थिक स्थिति लगातार खराब होती गई। इसलिए अब हालात यह हैं कि कॉरपोरेशन के लिए कर्मचारियों के वेतन के साथ दैनिक खर्चों का बोझ उठाना भी मुश्किल हो रहा है। लॉकडाउन से पहले राज्य भर में एसटी की बसें हर दिन औसतन पैंसठ लाख यात्रियों को ढोती थीं। इससे उसे हर दिन करीब 22 करोड़ रुपए की आमदनी होती थी। हालांकि पिछले दिनों जब कुछ शर्तों के साथ राज्य में एसटी सर्विस फिर से बहाल कर दी गई तो परिवहन व्यवस्था के सुचारू ढंग से चलने की उम्मीद जगी। लेकिन बता दें कि अब एसटी बसों में बैठने वाले यात्रियों की संख्या पैंसठ लाख से गिरकर करीब 10 लाख पर आ चुकी है। जाहिर है इससे आमदनी पर भी फर्क पड़ा है। अब कॉरपोरेशन की आमदनी 22 करोड़ रुपए से 5 करोड़ पर पहुंच गई है। इससे कॉरपोरेशन के लॉकडाउन के दौरान यात्रियों से होने वाली आमदनी में 3500 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है। चुनाव आते हैं और चले जाते हैं, लेकिन खगड़िया की ग्रामीण जनता की मुश्किलें दिन प्रतिदिन बढ़ती जाती हैं, जिनका कहीं कोई अंत नजर नहीं आता है। 3 नवंबर को बिहार में दूसरे चरण के मतदान हैं। मतदाताओं को, को अभी भी उन सभी राजनेताओं से बहुत अधिक उम्मीद नहीं है जो किए गए वादों पर केवल बुदबुदाते हैं। हालांकि सीएम नीतीश कुमार राज्य में सुशासन लाने के लिए अपनी पीठ थपथपाते नहीं थकते, लेकिन खगड़िया में हर चुनाव रैली के बाद सिर्फ धूल उड़ती नजर आती है, जो पक्की सड़कों और बुनियादी ढांचों के वादों की याद भर दिलाती है। खगड़िया की सीमा बेगूसराय से लगती है। वहाँ की जीर्ण शीर्ण सड़कें, आधे अधूरे पुल सरकार की उदासीनता की कहानी को बयान करते हैं।
पटना से पूर्वी दिशा की तरफ़ लगभग एक सौ छप्पन किलोमीटर दूर राष्ट्रीय राजमार्ग इकतीस के साथ लगी दुर्गापुर गाँव गड्ढों से भरा हुआ है और हर समय दुर्घटना की आशंका बनी रहती है। प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना की 2018 रिपोर्ट में दर्ज पाया गया कि बिहार की सड़कें सबसे खराब स्थिति में है और इसीलिए राज्य की दशा बहुत खराब है। यह सब सीएम के दावों के खिलाफ जाता है क्योंकि बिहार सरकार के ग्रामीण विकास विभाग के आंकड़ों से पता चलता है कि 2015 के बाद से, खासकर नीतीश कुमार के सीएम बनने के बाद, सड़कों के निर्माण की प्रगति राज्य में सबसे कम तथा धीमी रही है। 2011 की जनगणना के अनुसार मुंगेर डिवीज़न के हिस्से के तौर पर खगड़िया जिला बिहार के सबसे कम, आ, कम आबादी वाले जिलों में से एक है। इस ज़िले में पाँच प्रमुख नदियाँ गंगा, गंडक, बागमती, कमला बलान और कोसी गुजरती हैं और हर वर्ष यहाँ बाढ़ आती है और तबाही का खतरा बना रहता है। इसके बावजूद यहाँ की रोडों की हालात बेहाल है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज 2 नवंबर को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के 45,231 नए मामले सामने आए हैं। इसके अलावा कोरोना से एक दिन में चार सौ छियानबे मरीजों की मौत भी हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित तिरपन हज़ार दो सौ पचासी मरीजों को ठीक किया जा चुका है और अब कुल एक्टिव मामलों में 8,550 मामलों की कमी हुई है। देश भर में अब कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर बयालीस लाख उनतीस हज़ार तीन सौ तेरह हो गई है, जिनमें से अब तक एक लाख बाईस हज़ार छः सौ सात मरीजों की मौत हो चुकी है। स्वास्थ्य मंत्रालय की जानकारी के अनुसार रिकवरी रेट में आज दशमलव एक चार फीसदी की बढ़ोतरी के साथ रिकवरी रेट बढ़कर इक्यानबे दशमलव छः आठ फीसदी हो गया है, यानी अब तक पचहत्तर लाख चौवालीस हज़ार सात सौ अट्ठानबे मरीजों को ठीक किया जा चुका है। देश में अब कुल एक्टिव मामलों की संख्या घटकर छः दशमलव आठ दो फीसदी यानी पाँच लाख इकसठ हज़ार नौ सौ आठ रह गई है। आईसीएमआर द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार अब तक ग्यारह करोड़ सात लाख तिरालीस हज़ार एक सौ तीन सैंपल की जांच की गई है, जिनमें से आठ लाख पचपन हज़ार आठ सौ सैंपल की जांच बीते 24 घंटों में ही हुई है। ये थे कोरोना अपडेट्स। कोसी नदी के तट पर स्थित दरभंगा के एक गाँव में महिलाओं की बड़ी महिलाओं को बड़ी संख्या में गर्भपात की समस्या झेलनी पड़ती है। यह क्षेत्र साल के आधे समय तक पानी में डूबा रहता है। ये महिलाएँ मुसहर समुदाय की हैं। गर्भावस्था गर्भावस्था के दौरान महिलाओं को पौष्टिक भोजन नहीं मिलता। क्षेत्र में केवल एक पीएचसी है जो बहुत दूर है और डॉक्टरों की सुविधाएँ की भारी कमी है। पेश है न्यूज़ क्लिक की यह खास ग्राउंड रिपोर्ट।
अभी हम दरभंगा डिस्ट्रिक्ट के गौरा बौराम असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसी के सिरसिया गांव में मौजूद हैं। ये गांव और इस तरह के और भी बहुत सारे गांव हैं जो कोसी रिवर के एम्बैंकमेंट पे बने हुए हैं। ये सारे गांव बसे हुए हैं और यहाँ पे रहने वाली जो बड़ी पॉपुलेशन है वो मुसहर कम्युनिटी की है। ये वही कम्युनिटी है जिससे बिहार के former chief minister Jitan Ram Manjhi आते हैं। बहुत गरीबी है इस इलाके में, ज़्यादातर लोग लैंडलेस शेड्यूल कास्ट कम्युनिटी से आते हैं।
इन तक मुख्यमंत्री की का जो वो वादा था कि हर लैंड शेड्यूल कास्ट को तीन डिसमिल ज़मीन दी जाएगी, वो पूरा नहीं हुआ। जीतन राम मांझी जब चीफ मिनिस्टर बने थे तो उन्होंने वादा किया था कि उनको पाँच डिसमिल ज़मीन दी जाएगी, लेकिन ये वादों तक ही रह गया। यहाँ की जो सबसे बड़ी समस्या है लोगों की, सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, वो औरतों में मिसकरेज का होना। जब three month, four month, five month, six month की प्रेगनेंसी होती है तो उन मिसकरेज हो जाता है। इसकी बहुत बड़ी समस्या है। हम यहाँ पे औरतों से बात करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे कि क्या कुछ रीज़न होता है जिसकी वजह से ये मिसकैरेज होता है।
अहाँके कए गो बच्चा यऽ अभी?
कहाँ छै एको गो।
फिर मतलब बच्चा नुकसानो केने यऽ एको गो?
हाँ एगो।
कए गो? मतलब बच्चा जन्म लऽ के या कि गर्भेमे एक्सपायर कऽ गेलै?
रहै छओ महीनाके।
छओ महीनाके भऽ के?
हँ पेटेमे मतलब खतम भए
हाँ।
अच्छा पेटेमे गर्भमे। तऽ ओहि समयमे डॉक्टरसँ इलाज करबै लए नहि गेलियै, देखाबै लए नहि गेलियै?
नहि।
किया नहि गेलियै?
पैसा रहतै तब देखेतियै।
पति कमाइया ने?
हाँ पति नहि कमाइ छै बैठल छै।
गाँवेमे रहैया?
हाँ।
तऽ फेर खाइ पीबै छियै केनाके?
की खाइ छै? नीमक रोटी खाइ छै।
आओर आमदनीके कोनो मतलब ओकर आओर समाधान नहि छै?
नहि।
अच्छा एक बात बताउ, जाहि समयमे अहाँ बीमार पड़लियै बच्चाके लेल जे नुकसान भेलै ओहि समयमे डॉक्टरसँ नहि मिललियै, हॉस्पिटल नहि गेलियै? बगलमे जे किरतपुर हॉस्पिटल छै।
गेल।
गेल रहियै।
गेल रहियै तऽ डॉक्टर साहबसँ देखेलियै?
देखलियै।
तब मतलब डॉक्टर साहब इलाज चलेलखिन तब भी नहि बच पाबलकै?
नहि।
फेर डॉक्टर साहब तऽ कहने हेथिन ने किछु?
कहलकै नहि सम्हरैवला छै।
ओ जे डॉक्टर मतलब नुकसान जे भऽ गेलै डॉक्टर साहब जे मतलब इलाज करेलियै नहि सम्हलि पाबलकै, ओकर बाद बच्चादानीके सफाइ करबेने रहियै?
हाँ किरतेपुरमे।
किरतपुरमे?
हाँ।
ना
किरतपुर हॉस्पिटलमे।
हॉस्पिटलमे?
हाँ।
तऽ फेर ओहिके बाद दबाइ देलक? तऽ दबाइ जे देलक तऽ सरकारी हॉस्पिटल तरफसँ देलक या प्राइवेट अहाँके खरीदऽ पड़ल?
देने रहै। खरीदलकै।
तऽ ओहिठाम तऽ सरकारी हॉस्पिटल छै, सरकारके तरफसँ सब व्यवस्था छै, सरकार मुफ्तमे दऽ रहल छै दबाइ।
नहि देलकै पैसा लेलकै तब देलकै।
आशा आङ्गनबाड़ी एम्हर घुमैके लेल आबैए देखैके लेल? जाहि समयमे अहाँके बच्चा नुकसान केलकै, बीमार छलियै, ओहि समयमे आशा या आङ्गनबाड़ी सेविका आयल रहै देखैके लेल?
कोइ नहि आयल रहै देखै लए।
कोइ नहि आयल रहै?
नहि।
अच्छा कहलहुँ जे एहिसँ पहिले कोनो बच्चा नुकसानो सब भेल यऽ बीमारीसँ या कोनो कारणवश?
हूँ।
कए गो?
दूगो बाढ़िमे खतम भए गेल छै बाढ़ि एलै ने।
हाँ।
ओहिसँ ठण्डी पकड़ि लेलकै कि आब जे किछु ओहिसँ मरि गेलै।
और मतलब कै गो बच्चा रहै टोटल कै गो मतलब जे जे मरलै से कै गो बच्चा रहै टोटल?
दू गो बच्चा।
एक साथ मरलै?
हाँ।
ओ बाढ़िके समयमे ठण्डी पकड़लासँ आ ओहिसँ पहिले?
हँ। ओहिसँ पहिले एगो माघ महीना खतम भए गेलै सर्दी भेलै खाँसी भेलै ओहिसँ खतम भए गेलै पैसा नहि।
तऽ तऽ ई जे सर्दी भेलै खाँसी भेलै तऽ डॉक्टरसँ नहि देखेलियै?
पैसा नहि रहै ताहि दुआरेसँ नहि देखेलियै।
तऽ पति तऽ कमाइए ने?
कमाइ छै तऽ जब गाँवमे रहै तब खतम भेलै बच्चा।
अच्छा ओ मतलब सरकार तरफसँ जे इंश्योरेंसवला कार्ड मिलल छै फ्री इलाज करबैवला मोदीजीवला ओ तऽ मिलल यऽ ने?
हँ मिलल छै।
तऽ ओहिपर तऽ फ्रीएमे इलाज होइ छै प्राइवेटोमे ओहिपर नहि इलाज करबेलियै?
नहि ओहिपर नहि करेलियै फेर पैसा प्राइवेटमे फेनो लिखै छै तऽ दबाइ आनऽ पड़ै छै ने।
ओ मतलब सरकारी हॉस्पिटलमे जाइ छियै फिर भी प्राइवेटसँ दबाइ लिखै छै तऽ अपना खरीदऽ पड़ै छै।
हँ खरीदऽ पड़ै छै।
अच्छा ई बताउ अहाँ कए गो बच्चा यऽ?
एको गो नहि।
ओ फिर भी बतेने रहियै जे छओ गो बच्चा भेल रहै नुकसान भऽ गेलै।
हँ।
मतलब बच्चा पैदा भए कऽ नुकसान भेल आ कि गर्भमे नुकसान भऽ गेलै?
गरभेमे।
कते कते दिन पर?
पाँच महीना चारि महीना छओ महीना सात महीना आठ महीना।
ओ मतलब एते दिनके होइ आ फिर भी नुकसान भऽ जाय।
हँ।
तऽ डॉक्टरके पास मिलै लए नहि गेलियै देखाबै लए नहि गेलियै?
गेल रहियै तऽ साढ़े नओ हजारके दबाइयो करेलियै।
हाँ।
तऽ नहि टिकलै बच्चा तैयो डेथ भए गेलै।
ओ की अहाँके की करैया?
पति की करै छै हरियाणामे धान काटै छै।
ओ मतलब परदेश जाकऽ?
हँ।
तऽ पैसा तऽ भेजैत हैत ने?
पैसा नहि भेजै छै जकर कर्जा लै छियै से लै छै पैसा घर की भेजतै।
क्या क्या दिक्कत होता है यहाँ पे जो महिलाएं हैं उनके उनके बच्चे मर जाते हैं, क्या क्यों ऐसा क्यों होता है ऐसा?
पैसे होतै से एतऽ खेनाइ पिनाइ नहि होइ छै सरिया कऽ पैसा कौड़ी नहि होइ छै।
हम्म।
गरीब लोक छियै वएह बाहर भीतर सब चलि गेलै। एगो रुपैआ नहि जल्दी होइ छै लोकके से जेतै एतऽ दबाइ दारू करेतै। एहिसँ लोक मरै छै।
अच्छा, क्या करते हैं?
खानेमे दालि भात होइ छै खेसारीके दालि कभीके कहियोके साग होइ छै। आलू चालीस रुपैए छै तऽ लोकके ओतेक पैसा रहतै से आनै छै?
हाँ,
नहि आनै छै। अपन उएह डोकासँ मार माछ काछ अपन मारिके खेलक आओर की खेतै?
हम्म।
सब्जी एतेक महग छै लोकके।
खेती पथारी छै लोकके से ओ
हँ। नहि तऽ कमेलहुँ तऽ खयलहुँ नहि कमेलहुँ तऽ अपन भुखले अपन जेना जे होइ छै से अपन मरै छै टूटै छै। की करतै तऽ लोक बैठारी पानिमे?
घरो गिरहतके धान हेतै तब ने
बताइए, सरकार से क्या मदद मिलती है?
किछो नहि एखनी। छओ हजरिया एगो छओ हजारके देलकै हँ। ओहिसँ की हेतै?
ओहोमे ककरो देलकै ककरो नहि।
ककरो देलकै ककरो नहि देलकै कोइ कानै छै कोइ हँसै छै।
आओर कोनो लाभ नहि एतऽसँ।
अभी तक हम यहाँ पर लगभग 2008 से ही हैं। पहले संविदा में थे, उसके बाद चार साल पहले परमानेंट हुआ तो यहीं पे हैं। तभी प्रभारी चिकित्सा पद के पद पर हैं।
हम्म।
लेकिन डॉक्टर यहाँ सैंक्शन पोस्ट छः डॉक्टर है हॉस्पिटल में एमबीबीएस।
हम्म। हम्म।
लेकिन दुर्भाग्य ये यहाँ का कि मात्र हम अकेला बच गए हैं, दो डॉक्टर और थे जो रिटायर कर गए। एक डॉक्टर संविदा पे थे, उनका परमानेंट हो गया, बाहर चले, दूसरे जगह हो गए, दूसरा डिस्ट्रिक्ट में।
हम्म।
अब दिया तो इस बार जो पोस्टिंग के लिए जो जितना हुआ छः डॉक्टर को दिया, छः में तीन हायर स्टडी के लिए आते ही विरमित हो गए, तीन एरिया देख के शायद ज्वाइन ही नहीं किए, आया ही नहीं यहाँ पर। तो अभी के डेट में हम अकेला हैं एमबीबीएस और दो आयुष हैं हमारे, वही उसी पर चल रहा है।
हेल्थ सब सेंटर सर पाँच है सर मेरे यहाँ सर।
हम्म।
उस पर सर बारह गो एन एम सर अपने यहाँ पी एच सी में है सर टोटल।
हम्म।
बारह गो एन एम है।
हम्म।
और टोटल सर यहाँ सेंशन पद सर थर्टी एट है सर। उसके अगेंस्ट सर मात्र ट्वेल्व सर एन एम सर यहाँ पोस्टेड है सर।
हम्म। अच्छा, होने चाहिए थर्टी एट और हैं बारह।
जी हाँ यस सर। है सर बारह एन एम है सर। और सर दो एडिशनल पी एच सी है।
हाँ।
एक सर जमालपुर है एक रसियारी है सर।
हम्म।
जहाँ पे सर एक एक एम बी बी एस होना चाहिए, वहाँ एम बी बी एस नहीं है सर, मात्र एक आयुष चिकित्सक सर वहाँ कार्यरत है सर।
हम्म। अच्छा।
दो सर ज्वाइन किए हैं तो वो सर हायर एजुकेशन के लिए सर सेम डे सर विरमित हो गए सर यहाँ से।
अच्छा, ये जो अ, पी ये पीएचसी है, ये कितनी जनसंख्या पे एक होना चाहिए और है कितनी जनसंख्या में ये?
देखिए इसका तो अपना एक लाख के अभी अस्सी हज़ार था, अब नया जनगणना में एक लाख लगभग हो गया होगा, तो एक लाख पे ये है अपना, और प्लस दो तीन डिस्ट्रिक्ट यहाँ जिसका बॉर्डर टकराता है, सहरसा, मधुबनी और सुपौल का कुछ पार्ट, और दरभंगा के में तो ये है ही।
हम्म। जैसे? हम्म। हम्म।
तो चार डिस्ट्रिक्ट को ये सेवा दे रहा है, चार डिस्ट्रिक्ट के कुछ कुछ पार्ट को।
हम्म। हम्म।
सहरसा का ज़्यादा पार्ट जुड़ता है इससे तो उसका ज़्यादा आता है, तो चार डिस्ट्रिक्ट का आता है।
हम्म।
और लगभग हम समझते हैं एक लाख वो भी रख लीजिए, उन लोगों का भी जनसंख्या तो दो लाख प्लस का एक कवर कर रहा है।
हम्म। दो लाख प्लस का।
हम्म।
आपके हिसाब से जितने दिन से आप यहाँ पे काम कर रहे हैं, आ, कितना पीएचसी होना चाहिए था इस पूरे इलाके में आइडियली?
देखिए दूसरे डिस्ट्रिक्ट का तो अब आ रहा है तो हमारे यहाँ लिए तो वो एक्स्ट्रा है,
हम्म। हम्म।
तो उन लोगों का अगर आवागमन अपने क्षेत्र से जुड़ जाए तो फिर वो उधर ही जाएंगे, लेकिन उन लोगों को नदी के कारण वो जा नहीं पाते हैं, इसलिए आते हैं। सरकार के पेपर में तो ये अपना एक लाख पे चल रहा है, लेकिन जो भी है तो हो नहीं पाता है।
तो ये थी ज़मीनी हकीकत जिससे हमने आपको रूबरू कराया। नीतीश कुमार जी, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हों तो जब कभी भी आप अपनी चुनावी रैली में जब ये क्लेम कर रहे हो, दावा कर रहे हो कि हेल्थ सेक्टर में आपने एक कीर्तिमान स्थापित किया है, बहुत बड़ा रेवोल्यूशन लाया है, तो इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। ये वो लोग हैं समाज के उस पायदान पे खड़े हुए हैं जहाँ पे इनको पूछने वाला कोई नहीं है। ये जस्ट एक वोटर है, आपके लिए एक वोट है, इससे ज़्यादा और कुछ भी नहीं है। और मोदी जी से हमारा सवाल ये है कि मोदी जी, अगर हमारे बच्चे ही नहीं होंगे तो कैसे बनेगा भारत आत्मनिर्भर?
आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। इन सभी खबरों को और विस्तार में जानने के लिए आप जा सकते हैं न्यूज़ क्लिक की वेबसाइट पर। हमें फॉलो कीजिए ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम पर, सब्सक्राइब कीजिए यूट्यूब पर और साथ ही साथ देखिए हमारी Hindi website Hindi dot NewsClick dot in. देखते रहिए न्यूज़ क्लिक। धन्यवाद।